नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पूर्वी लद्दाख में पाँच महीने से जारी गतिरोध के बीच अमेरिकी विदेशी मंत्री माइक पोम्पियो ने बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा है कि चीन ने भारत की उत्तरी सीमा पर साठ हजार सैनिक तैनात किए हैं। साथ ही पोम्पियो ने चीन के खराब बर्ताव और क्वाड समूह के देशों के लिए नजर आ रहे खतरे को लेकर चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार की खिंचाई की। उन्होंने कहा कि भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान और अमेरिका को चीन की ओर से पेश खतरों से जुड़ी वास्तविक जोखिम है। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार राज्य के विभिन्न इलाकों में 17 अक्टूबर से बारिश हो सकती है। इसमें कहीं-कहीं भारी बारिश के भी असर बन रहे हैं। विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी में उत्तरी अंडमान सी में 15 को निम्न दाब का क्षेत्र बनने और इसके सक्रिय होने से संभावना है। इसका असर झारखंड में 17 अक्टूबर को शाम से हो सकता है। जैक ने कंपार्टमेंटल परीक्षा को लेकर नहीं लिया निर्णय। वर्ष 2020 की झारखंड मैट्रिक व इंटर की परीक्षा में फेल बासठ हजार विद्यार्थियों का एक साल बर्बाद होने के कगार पर पहुँच गया है। जैक द्वारा जुलाई में मैट्रिक व इंटर का रिजल्ट जारी किया गया, पर रिजल्ट प्रकाशन के चार माह होने के बाद भी विद्यार्थियों की कंपार्टमेंटल परीक्षा को लेकर अंतिम निर्णय नहीं लिया जा सका। बता दें कि मैट्रिक की कंपार्टमेंटल परीक्षा में बत्तीस हजार जबकि इंटर में तीस हजार विद्यार्थियों ने फॉर्म जमा किया है। उधर जैक ने 2021 की ग्यारहवीं परीक्षा के लिए पंजीयन व परीक्षा फॉर्म जमा करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। ऐसे में मैट्रिक की कंपार्टमेंटल परीक्षा नहीं होने के कारण बत्तीस हजार विद्यार्थी न तो ग्यारहवीं की परीक्षा में सम्मिलित हो पाएँगे और न ही परीक्षा फॉर्म भर पाएँगे। झारखंड में 510 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से एक सौ निन्यानवे, बोकारो दस, चतरा तीन, देवघर सात, धनबाद बीस, पूर्वी सिंहभूम अस्सी, गढ़वा पाँच, गिरिडीह ग्यारह, गोड्डा बारह, गुमला चौदह, हजारीबाग चौंतीस, जामताड़ा ग्यारह, खूंटी छः, कोडरमा चौदह, लातेहार चार, लोहरदगा छः, पलामू आठ, रामगढ़ सत्रह, साहेबगंज छः, सरायकेला पंद्रह, सिमडेगा तेरह और पश्चिमी सिंहभूम से पंद्रह मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या तिरानवे हज़ार पैंतीस है, जबकि चौरासी हज़ार चार सौ इकसठ लोग स्वस्थ हुए और सात सौ अंठानवे की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या इकहत्तर लाख तिहत्तर हजार तीन सौ पैंतालीस है, जबकि बासठ लाख चौबीस हज़ार छः सौ इक्कीस लोग स्वस्थ हुए और एक लाख नौ हज़ार आठ सौ चौरानवे की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस चौवन हज़ार पैंतालीस मिले हैं, जबकि अठहत्तर हज़ार एक सौ चौरानवे लोग स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में सोमवार को ग्यारह की मौत हुई, जो बोकारो से एक, चतरा से एक, पूर्वी सिंहभूम से तीन, गिरिडीह से एक, पलामू से एक, रामगढ़ से एक, रांची से तीन की मौत हुई है। सोमवार को आठ सौ नब्बे मरीज स्वस्थ हुए हैं। एक्टिव केस राज्य में इस प्रकार हैं। रांची पच्चीस सौ सत्तावन, पूर्वी सिंहभूम पंद्रह सौ तिरपन, धनबाद चार सौ अस्सी, सरायकेला तीन सौ इकतीस, बोकारो तीन सौ इकतीस, हजारीबाग दो सौ चौंसठ, खूंटी दो सौ अठारह, पश्चिमी सिंहभूम एक सौ पचासी, कोडरमा एक सौ बहत्तर, दुमका एक सौ उनसठ, रामगढ़ एक सौ सत्तावन, गुमला एक सौ अड़तालीस, लोहरदगा एक सौ चालीस, लातेहार एक सौ पैंतीस, चतरा एक सौ उन्नीस, गिरिडीह एक सौ अठारह, गढ़वा एक सौ अठारह, सिमडेगा एक सौ बारह, जामताड़ा एक सौ नौ, गोड्डा निन्यानवे, देवघर उनासी।
15 अक्टूबर से दौड़ेगी Howrah Ranchi Shatabdi express train, ticket booking 13 October से शुरू। कोलकाता और हावड़ा के बीच पहली स्पेशल ट्रेन 15 अक्टूबर से शुरू होने जा रही है। हावड़ा एवं रांची के बीच शताब्दी एक्सप्रेस 15 अक्टूबर से दौड़ने लगेगी। इसके लिए टिकट की बुकिंग मंगलवार 13 अक्टूबर से शुरू हो जाएगी। बता दें कि पूर्व रेलवे ने सोमवार को यह जानकारी दी है। पूर्व रेलवे से मिली जानकारी के अनुसार जीरो दो जीरो एक नौ हावड़ा रांची शताब्दी स्पेशल हावड़ा से सुबह छः बजकर पाँच मिनट में खुलेगी। झारखंड मुक्ति मोर्चा की उत्पत्ति की जड़ खोजेगी झारखंड सरकार। पहली बार सरकारी स्तर पर झारखंड मुक्ति मोर्चा की उत्पत्ति के जड़ पर शोध अध्ययन होगा। यह अध्ययन मूल रूप से सोनोत संथाल समाज पर किया जाएगा, जिससे आज से वर्षों पूर्व झामुमो जैसी राजनीतिक पार्टी का उद्भव हुआ है। बता दें कि यह अध्ययन कार्य डॉक्टर रामदयाल मुंडा जनजातीय कल्याण शोध संस्थान के माध्यम से किया जा रहा है। झारखंड के प्रत्येक जिले में खास उत्पादों की लगेगी 250 फैक्ट्रियां। झारखंड के 24 जिलों में से प्रत्येक में चुने गए खास उत्पाद की 250 फैक्ट्रियां लगेंगी। यह उन जिलों में बहुतायत में पाए जाने वाले कृषि या फल उत्पादों पर आधारित होगा। बता दें कि राज्य में ऐसी साढ़े सात हजार इकाइयाँ स्थापित करने के लिए पाँच साल की कार्य योजना बनी है। उद्योग विभाग ने केंद्र सरकार को इसका प्रस्ताव भेजा है, जिसके जरिए स्थानीय स्तर पर बड़े पैमाने पर रोजगार पैदा करने का लक्ष्य रखा गया है। रांची का बिरसा मुंडा एयरपोर्ट देश में नंबर वन बना। जनवरी से जून के बीच घरेलू उड़ानों वाले एयरपोर्ट पर हुए कस्टमर सेटिस्फेक्शन सर्वे में रांची का बिरसा मुंडा एयरपोर्ट देश भर में अव्वल आया है। बता दें कि रांची एयरपोर्ट को चार दशमलव सात नौ नंबर मिले हैं। रांची को जन सुविधाओं के मामले में अन्य एयरपोर्ट से बेहतर माना गया है। गौरतलब है कि पिछले राउंड में रांची सर्वे में सम्मिलित नहीं था। इस बार रांची को पहली बार सर्वे में सम्मिलित किया गया है और उसने पहले स्थान पर कब्जा जमा लिया है। जैप एवं होमगार्ड अभ्यर्थियों को शीघ्र नियुक्त करे सरकार बीजेपी। झारखंड सशस्त्र पुलिस की द्वितीय मेधा सूची और गृह रक्षा वाहिनी के अभ्यर्थियों को प्रशिक्षण कराने की मांग को लेकर धरना पर बैठे अभ्यर्थियों से मिलने पहुंचे भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश महामंत्री आदित्य साहू ने कहा कि राज्य की हेमंत सरकार चुनाव से पूर्व पहले साल पाँच लाख नौकरी देने का वादा किया था। साहू ने सोमवार को कहा कि झामुमो ने बेरोजगारों को सात हजार भत्ता देने का भी ऐलान किया था। राज्य में खाली पड़े पद भरने का आश्वासन दिया था, किंतु राज्य सरकार अपने वादे पूरा करने में असफल साबित हुई। बेरोजगार को रोजगार की मांग के लिए धरना प्रदर्शन, यहां तक कि लाठी भी खाना पड़ रहा है, जो दुर्भाग्यपूर्ण है। रांची में रोजगार मुहैया कराने के लिए 27 अक्टूबर को होगी ऐप की लॉन्चिंग। रोजगार की तलाश में जुटे लोगों के लिए अच्छी खबर है। रांची वासियों को जिला और देश के विभिन्न हिस्सों में रोजगार मुहैया कराने के लिए जिला प्रशासन ने पहल करते हुए अपना टाइम टेक प्राइवेट लिमिटेड के साथ एमओयू साइन किया है।
बता दें कि उपायुक्त छवि रंजन के समक्ष एम्प्लॉयमेंट ऑफिसर मनु कुमार ने जिला प्रशासन की ओर से एमओयू पर साइन किया है। बताया गया है कि रोजगार के लिए कंपनी ने डिजिटल प्लेटफॉर्म तैयार किया है। ऐप के माध्यम से जॉब सीकर खुद को रजिस्टर करेंगे, जिससे उन्हें एक डिजिटल आइडेंटिटी मिलेगी। इस ऐप को 27 अक्टूबर 2020 को लॉन्च की जाएगी। झारखंड के पलमा से गुमला फोर लेन हाईवे जल्द। एनएच तेईस पर पलमा से गुमला के बीच तिरसठ दशमलव एक सात zero kilometre four lane highway का काम जल्द शुरू होने जा रहा है। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने निविदा प्रक्रिया पूरी कर ली है। इस सड़क के लिए निर्माण एजेंसी आरकेडी कंस्ट्रक्शन का चयन किया गया है। बताया जा रहा है कि कंपनी की ओर से अगले तीन से चार महीने में काम शुरू की जाएगी। मानव तस्करी रोकने के लिए पंचायत अगेंस्ट ह्यूमन ट्रैफिकिंग का गठित होगा। बाल कल्याण संघ एवं राज्य संसाधन केंद्र की ओर से सोमवार को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस पर बाल कल्याण संघ समन्वय कार्यालय में वेबिनार का आयोजन किया गया। इसका विषय सुरक्षित बालिका सुरक्षित झारखंड रखा गया था। बता दें कि वेबिनार में सेवानिवृत्त आईपीएस अधिकारी डॉक्टर पीएम नायर ने कहा कि मानव तस्करी को रोकना है तो पंचायत स्तर पर panchayat against human trafficking club का गठन करें। संक्रमित मरीजों का डाटा अपडेट नहीं करने वाले निजी अस्पतालों पर होगी सख्ती। रांची के निजी अस्पताल कोरोना मरीज बेड, ऑक्सीजन युक्त बेड और वेंटिलेटर का ब्यौरा जिला प्रशासन को उपलब्ध नहीं करा रहे हैं। जिला प्रशासन ने सभी कोविड अस्पतालों को इसका ब्यौरा फैसिलिटी ऐप पर हर दिन अपलोड करने का आदेश दिया है, लेकिन इसका पालन नहीं किया जा रहा। सोमवार को उपायुक्त छवि रंजन ने निजी अस्पतालों के संचालकों के साथ बैठक कर इस पर नाराजगी जताई है और कहा है कि हर दिन डाटा अपलोड नहीं करने वाले पर कार्रवाई की जाएगी। बाबा धाम में उमड़ने लगे श्रद्धालु। बाबा धाम में दर्शन के लिए राज्यों की बाध्यता खत्म होने के बाद यहां दर्शन पूजन के लिए श्रद्धालु उमड़ने लगे हैं। बता दें कि मालमास की अंतिम सोमवार पर यहां श्रद्धालुओं की भारी भीड़ जुटी। श्रद्धालुओं की संख्या का अंदाजा इसी अंदाज से लगा सकते हैं कि इनकी कतार मंदिर के मुख्य द्वार से शिव गंगा तक लग गई थी। सरना धर्म कोड की मांग को लेकर 15 अक्टूबर को चक्का जाम। केंद्रीय सरना समिति, अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद एवं आदिवासी सेंगेल अभियान ने सरना धर्म कोड की मांग को लेकर 15 अक्टूबर को चक्का जाम का ऐलान किया है। इसकी तैयारी अंतिम चरण में है। बता दें कि इस कार्यक्रम को कई और आदिवासी एवं अन्य संगठनों का समर्थन मिल रहा है। बता दें कि एंबुलेंस, दूध प्रेस, स्कूल बस आदि चक्का जाम से मुक्त रखे जाएंगे। राजधानी एक्सप्रेस से दिल्ली ले जाई जा रही छह नाबालिग लड़कियां रांची रेलवे स्टेशन से बरामद कर ली गई है। इन लड़कियों को काम दिलाने के बहाने दिल्ली ले जाया जा रहा था। बता दें कि सिमडेगा के एसपी को इसकी जानकारी हुई तो उन्होंने रांची के एसएसपी को मामले से अवगत कराया। एसपी के आदेश पर सदर थाना प्रभारी के निर्देश के बाद खादगढ़ा चौकी इंचार्ज भीम सिंह रेलवे स्टेशन पहुंचे और जीआरपी के इंचार्ज की मदद से लड़कियों को बरामद किया।
बिचौलिए चला रहे झारखंड की सत्ता, बाबूलाल मरांडी। दुमका और बेरमो उपचुनाव को लेकर एनडीए के संयुक्त अभियान की शुरुआत करते हुए भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा कि दोनों सीट एनडीए मिलकर लड़ेगी और जीतेगी भी। मरांडी सोमवार को एनडीए के संयुक्त संवाददाता सम्मेलन में कहा कि राज्य के हालात बद से बदतर है। मुख्यमंत्री बेरोजगारों को रोजगार देने के बजाय खुद ट्रांसफर पोस्टिंग में व्यस्त हैं। हद तब हो जाती है जब मुख्यमंत्री जिस दिन स्थानांतरण करते हैं उसी दिन उसे रद्द भी करते हैं। उन्होंने कहा कि इसका सीधा मतलब है कि बिचौलिया सत्ता चला रहे हैं। फिजिकल कोर्ट शुरू करना चाहता है बार काउंसिल। राज्य की अदालतों में पहले की तरह सुनवाई नहीं होने से वकीलों की परेशानी बढ़ गई है। वकीलों को आर्थिक संकट का सामना करना पड़ रहा है। कई वकीलों को गुजारा करना मुश्किल हो गया है। इस स्थिति को देखते हुए Jharkhand bar council chief justice से फिजिकल कोर्ट शुरू करने की मांग करेगा। इसके लिए काउंसिल ने अपने चेयरमैन को अधिकृत किया है। रांची में मनीष की फिल्म ग्रीन को मिले चार award. Jharkhand international film festival award का ऑनलाइन आयोजन रांची में किया गया। तिरपन देशों की छह सौ सत्तावन फिल्मों की प्रविष्टियों में से 115 अवार्ड ऑनलाइन दिए गए। खास बात यह रही कि रांची के निर्माता मनीष कुमार सिंह की फिल्म ग्रीन को कुल चार अवार्ड मिले हैं। इसी फिल्म के कलाकारों में best performance award Sanjay Singh को, जबकि एक्सीलेंट अवार्ड परिधि शर्मा को, वहीं स्पेशल परफॉर्मेंस अवार्ड दिव्यांगना जैन को दिया गया। धन्यवाद। कल का सवाल का जवाब में से हमें सबसे अच्छा जवाब राजू राय जी का लगा, तो आप सभी अपना सुझाव इसी तरह से देते रहे। आज का सवाल, मानव तस्करी को किस प्रकार से रोका जा सकता है? हमें अपना सुझाव अवश्य दे। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you.